नमस्कार, मैं अपना रस्तोगी और आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी का बरेली बुलेटिन। आइए फटाफट अंदाज में जानते हैं कि आज बरेली में दिन भर क्या हुआ। आईएमए हॉल में इन्वेस्टर समिट कल बरेली पहुंचे मंत्री नंदगोपाल गुप्ता। संयुक्त आयुक्त उद्योग ऋषि रंजन गोयल ने बताया कि मंगलवार को आईएमए हॉल में इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा। इसमें शामिल होने के लिए सूबे के मंत्री नंदगोपाल गुप्ता नंदी बरेली पहुंच गए हैं। समिट में उद्यमी करोड़ों रुपए के निवेश के प्रस्ताव पेश करेंगे। इससे बरेली समेत सूबे के विकास को नए पंख लगेंगे। सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर बनाई गई मानव श्रृंखला। सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर सड़क सुरक्षा जागरूकता अभियान कार्यक्रम का एक अनूठा आयोजन किया गया। 24 किलोमीटर लंबी मानव श्रृंखला बनाई गई। अफसरों के साथ स्कूली बच्चे हाथ में हाथ थामे नियमों के पालन की अलग जगाने में लगे रहे। उनके हाथों में स्लोगन वाली तख्तियां थी और लब पर नारे थे। पहले इन बच्चों और अफसरों ने यातायात नियमों के पालन का संकल्प लिया और बाद में सड़क पर गुजरने वाले लोगों को भी इसकी याद दिलाई। इस मौके पर कमिश्नर संयुक्ता समद्दार ने विदेश का जिक्र करते हुए सवाल उठाया कि जब हम वहां जाकर बहुत ज़्यादा अनुशासित हो जाते हैं तो फिर अपने देश में ऐसा क्यों नहीं करते। पूर्व मंत्री भगवत शरण गंगवार फरार घोषित। नवाबगंज में मारपीट और जानलेवा हमले के पांच साल पुराने मामले में सपा नेता भगवत शरण गंगवार, दो पूर्व ब्लॉक प्रमुख समेत 10 लोगों के घरों पर पुलिस ने फरार घोषित के नोटिस चस्पा किए हैं। यह कार्रवाई कोर्ट में हाजिर न होने पर की गई है। भगवत शरण गंगवार सपा सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। ट्रिपल मर्डर में सुरेश प्रधान समेत तीन को जेल भेजा। कटरी में हुए ट्रिपल मर्डर केस में पुलिस ने मुख्य आरोपी सुरेश प्रधान समेत तीन और लोगों को जेल भेज दिया है। मामले में अब तक दोनों पक्षों के 22 लोगों को पुलिस जेल भेज चुकी है। बता दें कि 11 जनवरी को जमीन पर कब्जे को लेकर फरीदपुर के गांव गोविंदपुर में परमवीर सिंह व सुरेश प्रधान के गुटों में खूनी संघर्ष हो गया था। इसमें तीन लोगों की जान चली गई थी। वहीं सुरेश प्रधान समेत कई लोग घायल हो गए थे। पच्चीस हजार के इनामी बदमाश को किया गिरफ्तार। देवरनिया पुलिस ने सोमवार को मोहनपुर रेलवे फाटक के पास से पच्चीस हजार के इनामी बदमाश सूरज उर्फ चूहा को गिरफ्तार किया है। उसके कब्जे से लूटे हुए पैसे व चाकू बरामद हुए हैं। सूरज का एक अंतर्राज्यीय गैंग है जो उत्तर प्रदेश व उत्तराखंड के आसपास के क्षेत्रों में लूट व चोरी की घटनाओं को अंजाम देता है। उस पर कई मुकदमे दर्ज हैं। पुलिस चौकी के पीछे शव मिलने से मचा हड़कंप। फतेहगंज पश्चिमी थाना क्षेत्र में पुलिस चौकी के पीछे खाली पड़े प्लाट में सोमवार सुबह एक युवक का शव मिला। शव के पास से पुलिस को कई नशे के इंजेक्शन मिले हैं। आशंका जताई जा रही है कि नशे की ओवरडोज की वजह से युवक की मौत हो गई है। मृतक की शिनाख्त नहीं हो सकी है। उसकी उम्र करीब 35 वर्ष है। फिलहाल आज के बरेली बुलेटिन में इतना ही। बरेली से जुड़ी ऐसी अन्य अपडेट्स के लिए द लीडर हिंदी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।